Indian Sattvic Diet Plan for Weight Loss and Healthy Life. Indian Sattvic Diet Plan in Hindi. Hey friends, welcome to dietburrp where we talk about food, food, food and yes, food that helps you in losing weight and becoming healthy. मेरा नाम पायल है और मैं एक रजिस्टर्ड डाइटिशियन हूँ। हमारा पिछला वीडियो जो ayurvedic diet plan पर था उसमें हमने बात करी थी कि आयुर्वेदा में तीन फूड कैटेगरीज हैं, सात्विक, राजसिक और तामसिक। वो कहते हैं ना, जैसा खाओगे अन्न वैसा होगा मन और जैसा पियोगे पानी वैसी होगी वाणी। आयुर्वेद भी इसी तरह खाने से इंसान के कैरेक्टरिस्टिक्स को रिलेट करता है। सात्विक खाना से pure, healthy, harmony and wellbeing जैसे कैरेक्टरिस्टिक्स रिलेटेड हैं। राजसिक खाना खाने से स्ट्रेस, एंगर, एक्टिवनेस, रेस्टलेसनेस जैसे कैरेक्टरिस्टिक्स जुड़े हुए हैं और तामसिक खाना खाने से डलनेस, लेजीनेस, थकान और लेथार्जी जैसे कैरेक्टरिस्टिक्स जुड़े हुए हैं। यूँ तो हर इंसान में इन तीनों गुणों का समावेश होता है, बट इनका प्रपोर्शन हर इंसान में अलग-अलग होता है। इन तीनों गुणों को बैलेंस रखना भी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि तमस आपको अच्छी नींद और आराम के लिए ज़रूरी है, रजस गुण आपको काम करने के लिए, एक्टिव रहने के लिए ज़रूरी है और सत्व गुण आपको अपनी लाइफ के एस्पिरेशंस, कामनाएं पूरी करने के लिए ज़रूरी है। ये आपके कॉन्शियस को जगाता है और एक हेल्दी और प्योर माइंड एंड बॉडी के लिए काफ़ी ज़रूरी है। छांदोग्योपनिषद में सात्विक आहार पर जोर दिया गया है। उसमें लिखा है, आहारा शुद्धो व सत्व शुद्धि ही, विच मीन्स कि शुद्ध सात्विक फूड खाने से आपका सत्व गुण, आपका मन, आपका कॉन्शियस प्योर होता है। तो अब हमें सात्विक आहार का इम्पोर्टेंस पता चल ही गया है। आइए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि कौन सा फूड किस कैटेगरी को बिलोंग करता है। सबसे पहले हम जानते हैं राजसिक डाइट के बारे में। राजसिक डाइट में स्पाइसी फूड्स, रिच टेस्ट वाले फूड्स, अनियन और गार्लिक, डीप फ्राइड यानी कि तला हुआ खाना, शुगरी फूड्स, मिठाई, डेजर्ट्स, चॉकलेट्स, रिफाइंड फूड्स यानी कि मैदा के बने पदार्थ, टी, कॉफ़ी, ये सारी चीज़ें आती हैं। ये सब फूड्स इंस्टेंट एनर्जी तो देते हैं पर लॉन्ग टर्म में स्ट्रेस को बढ़ाते हैं, माइंड बॉडी का बैलेंस बिगाड़ते हैं। राजसिक प्रवृत्ति के लोगों का डाइजेशन थोड़ा वीक होता है, इन्हें गुस्सा ज़्यादा आता है और टेंशन भी, गर्म मिजाज के होते हैं और ये इम्पेशेंट भी होते हैं। तामसिक फूड्स की अगर हम बात करें तो इसमें बासी खाना, दोबारा से गर्म किया हुआ खाना, केमिकली प्रोसेस्ड फूड्स जैसे कि अल्कोहल, सिगरेट्स, मीट्स और नॉन वेजिटेरियन फूड्स, एग्स और प्रेजर्वेटिव युक्त खाना जैसे कि सॉस, आर्टिफिशियल शरबत, कोल्ड ड्रिंक्स एक्सेट्रा आते हैं। तामसिक प्रवृत्ति के लोग डल होते हैं, केयरलेस और आलसी भी होते हैं। ये अपनी ही स्पीड से धीरे-धीरे सारा काम करते हैं, जहाँ जगह मिले वहीं लेट जाते हैं। इन्हें बैठना या कोई भी काम करना भारी लगता है।
तामसिक प्रवृत्ति के लोग आसानी से मोटापा, डायबिटीज़ और लिवर की बीमारियों के शिकार हो जाते हैं। अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक करके व्हाट्सएप पे अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करिएगा। अब हम मेन पॉइंट पे आते हैं जो कि है सात्विक डाइट। सात्विक डाइट को समझाना बहुत ही आसान है। ये एक सिंपल डाइट है जहां प्लांट बेस्ड फूड आपको ताज़ा ताज़ा बना कर खाना है। सात्विक फूड आपको फिजिकली, स्पिरिचुअली और मेंटली बैलेंस्ड रहने में मदद करता है। ये आपके दिल और दिमाग दोनों को काम और हेल्दी रखता है एंड प्रोफेशन में या आपके काम में आपको फोकस और प्रोडक्टिविटी को बढ़ा देता है। सात्विक खाना जब शुद्ध और शांत मन से अच्छी भावनाओं से पकाया जाता है तो वो उन्हीं वाइब्रेशंस को एब्जॉर्ब करता है और आप जब इस सात्विक खाने को खाते हैं तो ये पॉजिटिव वाइब्रेशन आप तक पहुंच जाती हैं। सात्विक आहार नेचुरली ग्रोन फूड्स जैसे कि फ्रूट्स, वेजिटेबल्स, अनाज, लेग्यूम्स पर बेस्ड है और इसीलिए ये मेटाबॉलिज्म को बढ़ाता है, वेट लॉस में हेल्प करता है, इम्यूनिटी को बढ़ाता है और मेटाबॉलिक डिसऑर्डर्स जैसे कि ओबेसिटी, डायबिटीज़, थायराइड में भी हेल्पफुल है। Foods to include in sattvic diet. आप इन फूड्स को अपने खाने में यूज़ करिए। होल ग्रेन्स, सीरियल्स और मिलेट्स, पल्सेस, लेग्यूम्स और स्प्राउट्स। आप nuts and oil seeds use कर सकते हैं। ऑयल में आप घर का बना घी, मक्खन और इसके अलावा कोकोनट ऑयल, सरसों का तेल, मूंगफली का तेल यूज़ कर सकते हैं। डेयरी प्रोडक्ट्स में आप दूध, दही और घर का बना पनीर यूज़ कर सकते हैं। हर तरह का ताज़ा फ्रूट और ताज़ी सब्ज़ी आप ले सकते हैं। बेवरेजेस में आप घर का बना fruit juice, vegetable soup, green tea ले सकते हैं। स्वीटनेस के लिए गुड़ और हनी का इस्तेमाल आप कर सकते हैं। फूड्स टू अवॉइड, आपको नॉनवेज खाना, junk food, processed food, refined foods, readymade sugary drinks, alcohol, cigarettes और वेजीज में प्याज और गार्लिक अवॉइड करना है। Here is a sample of sattvic diet plan for weight loss. इस डाइट प्लान का प्रिंट आउट लेने के लिए और इस इन्फॉर्मेशन को इंग्लिश में पढ़ने के लिए लिंक हमने नीचे कमेंट बॉक्स में और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दिया है। तो चलिए देखते हैं ये sattvic diet plan. Early morning में आप कुछ तुलसी के पत्ते ले सकते हैं और साथ में लीजिए एक ग्लास प्लेन पानी। ब्रेकफास्ट में आपको लेना है एक ग्लास हल्दी वाला दूध, साथ में लीजिए एक कप स्प्राउट्स या फिर तीन से चार पीस ढोकला और साथ में हरी चटनी, या फिर आप ले सकते हैं मूंग दाल का चिल्ला, या फिर आप ले सकते हैं एक बोल वेजिटेबल पोहा। नाश्ते के बाद मिड मॉर्निंग में आप एक फ्रूट ले सकते हैं, साथ में आप एक कप लेमन ग्रास टी भी ले सकते हैं। लंच में आपको लेना है एक कप सैलेड, दो फुल्का या रोटी या फिर एक बोल चावल, साथ में लीजिए एक कप दाल और एक कप कोई भी हरी सब्जी। लंच के कुछ देर बाद आपको लेना है एक ग्लास बटर मिल्क। स्नैक्स में आप लीजिए हैंडफुल ऑफ रोस्टेड मखाना या फिर कोई भी फल।
डिनर आपको सनसेट के पहले करना है। आप ले सकते हैं एक कप स्टीम्ड या बॉइल्ड सैलेड, साथ में लेना है एक कप वेजिटेबल खिचड़ी या फिर एक कप वेजिटेबल दलिया। बेड टाइम पर आप ले सकते हैं एक ग्लास केसर एंड बादाम का दूध। ये satvik diet plan एक ayurvedic diet plan भी है। आप बिना किसी सेकेंड थॉट के इसे फॉलो कर सकते हैं। और 10 दिन के बाद हमें आप जो डिफरेंसेस महसूस कर रहे हैं वो नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। पर्सनल डाइट प्लान्स के लिए आप हमें ईमेल करिए care at the rate diet burp dot com पे। हमारी website W W W dot dietburrp dot com पे ज़रूर विजिट करिए। हमारा चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि इसी तरह साइंटिफिकली करेक्ट और प्रैक्टिकली पॉसिबल इन्फॉर्मेशन हम आप तक पहुंचा सकें। Thank you so much for watching our video. Happy eating.